हेलो गाइस नमस्कार मेरा नाम है कपिल और आज के इस ब्लॉग में आपका फिर से स्वागत है और यहाँ पर हम आज आए हैं अपने खेत पर और खेत पर यह हमारी मक्का है देखिए यह मक्का के पेड़ खड़े हुए हैं और इन पर अभी भुंटा आच चुका है ठीक है त तो यहाँ पर यह जो भुंटा आया था यह देखिए इसको इन्होंने तोड़ दिया रात को दस दस बारा बारा बजे तक रखवाली करने के बाप जूद भी हमारे पापा है वो रात को दस दस बारा बारा बजे तक खेत पर रुकते हैं उसके बाद घर पर जाते हैं मतलब नीद को भी खराब करते हैं, लेकिन 12 बजे के बाद भी घर पे जाते हैं उसके बाद सुबाद को आ के देखते हैं, तब भी कुछ नुकसान हो चुका होता है. अब देखें यह पूरा खराब हो गया, अब यह यहाँ पर पकेगा नहीं, यह खराब हो गया है, बिलकुल तूट गया है, ठीक है, और ऐसी एक नहीं, अभी आप देख सकते हैं, यहाँ पर कितने साड़े पेड़ भी यहाँ तोड़ दियें, दिख रहे हैं आपको, और भी ज्यादा नुकसान होता है किसानों का, यह आवारा जो खुले हुए साड़ घूम रहे हैं इनके द्वारा, ठीक है, तो इन्हें दखाना पड़ता है, आज मैं खेत पर आया था पापा आने का चलो, खेत पर चलते हैं, तो हम चले आए, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं, पा थोड़ा से सीन आपको हम इधर का दिखा देते हैं, देखिए, यह, कितना अच्छा सीन लग रहा है, यही पर लेट जाए, तो चलिए आपको इधर नजारा देते हैं, वहुत अच्छा लग रहा इदर, थोड़ा देख के चलना पड़ता है कि कोई बारिस का मौसम था भी तो यहां पर कोई कीड़ा बगारा ना निकला है देख वाल के चलना पड़ता है देखो यह आपको बुंटा देखा देते हैं कितना सुन्दर बुंटा लगता है यह मक्का का यह इसकी मूच बोलते हैं ऐसे तो फिलाल अभी मक्का पकी हुई नहीं अभी तो इसमें दाने भी सही से नहीं पड़ पाएं लेकिन नुकसान करने सुरू हो चुके हैं मतलब जंगली जानवर हैं वो नुकसान सुरू कर चुके हैं तो अभी मालो इसमें अच्छे से दाना भी नहीं पड़ा है लेकिन अभी आगे आपको कुछ दिखा देते हैं जली छेट पर आए हैं तो कितना ज़्यादा इहां पर नुकसान हुआ है देखिये ये इतने चारे पेड़ है मिको खाई लिया बिल्कुल। इतना ज्यादा लिया थे उपर का पेड़ ही नहीं है यह देखो आगे चलते हैं यह समझ लो इतने अंदर आके खा जाते हैं मतलब रास्ता वो है वहां पर वहां से यहां तक आते हैं रात में साड़ और खा लेते हैं देखी चारों तरफ यहां मक्का है लेकिन बीच के कोने पर भी यहां पर उन्होंने खा लिया है मतलब ऐसा नहीं कि किनारे पर सड़क किन किनारे होती है उन्हीं को नुक्सान होता है जो अंदर होते हैं उनमें भी नुक्सान हो जाता है तो वैसे हम आज फिलाल यहां पर आए थे आप लोगों को बताने के लिए कि ब्लॉग आखिर बनता कैसे है तो अभी उसी का स्थीन सूट करने जा रहे थे तालाव के किनारे सो फिलाल आप लोग कैसे हो हमें बताइएगा और वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा